jay Bharat. आज फिर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, कल अपन ने क्वेश्चन समाप्त किए थे तेरह, आज अपन वहाँ से आगे स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। कौन सा स्टार्ट है बेटा? क्वेश्चन नंबर चौदह। तो वही अपना स्लोगन है कि कुछ भी इस दुनिया में आसान नहीं है, ज़िंदगी या दुनिया में कुछ भी क्या नहीं बेटा, आसान नहीं है, और कोशिश करो तो कुछ भी क्या नहीं है, मुश्किल नहीं है। तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। दशरथ मांझी बनना अपन को। तो ये पहला सवाल जो कह रहा है वो कह रहा है कि जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट वन टू के बीच दो परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। मैंने कहा अभी ज्ञात कर सकते हैं। चाचा और अपनी बात चलेगी, अब किसकी बात चलेगी बेटा? आज जो भी अपने सवाल हल होंगे उसमें चाचा की और भतीजे की क्या चलेगी, बात चलेगी। तो चाचा ने मेरे को सवाल दिया करने के लिए, कौन सा बेटा? ये दिया कि जीरो पॉइंट वन और जीरो वन पॉइंट टू के बीच दो परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो मैंने चाचा जी से कहा, चाचा जी इसे तो हम चुटकियों में कर सकते हैं। चाचा ने कहा अच्छा तुम कर सकते हो? मैंने हाँ चाचा से हम चुटकियों में कर सकते हैं। तो चाचा ने कहा ऐसा है कि बेटा तो करके दिखाओ। तो मैंने कहा ठीक है चाचा, देखो ये लिखा जीरो पॉइंट वन, मैं इसको जीरो मान सकता हूँ, बाद में जीरो लगा सकता हूँ। आपने कहा बिल्कुल सही है। बस फिर मुझे क्या लिखना है, एक लिखना है, फिर क्या लिखना है मुझे दो जीरो लगाने, फिर एक लिखना है तीन जीरो लगाने, फिर एक लिखना है चार जीरो लगा दूंगा, और ऐसे ही क्या कर दूंगा अनंत तक बढ़ा दूंगा। तो एक संख्या जी हो गई बीच की, और दूसरी जीरो पॉइंट दो एक जीरो लिखूंगा, फिर एक दो तीन ऐसे बढ़ाते चले जाओ, फिर डबल जीरो, फिर एक दो तीन चार जीरो जीरो जीरो, ऐसे ऐसे करके मैं क्या कर सकता हूँ अपने मन से अभाज्य संख्याएं लिखकर, कैसी बेटा अभाज्य संख्या लिखकर, और वही रिपीट ना हो, क्या ना हो रिपीट ना हो, और उसको बढ़ाते चले जाओ, वही हो जाती है अपनी अपरिमेय संख्या। समझ रहे हो ना? तो चाचा ने कहा तुमने ऐसा कैसे किया? मैंने चाचा मैंने कहाँ कुछ किया, मैंने तो बहुत सरल तरीके से जैसा सवाल ने मेरे से कहा और मैंने सवाल में कर दिया। प्रश्न नंबर पंद्रह। तो चाचा ने कहा आपके साथ, चाचा ने मेरे को एक प्रश्न दिया जो कितना नंबर पंद्रह। चाचा कह रहे, चाचा ने कहा ये प्रश्न तू कर लेगा? मैंने कहा हाँ चाचा मैं इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से कर लूँगा। तो उन्होंने कहा करके दिखा दो। मैंने ठीक है कि एक बटे तीन और एक बटे दो, क्या बेटा एक बटे तीन और एक बटे दो के बीच तीन परिमेय संख्याओं को ज्ञात कीजिए। चाचा ने मेरे को सवाल दिया, चाचा देखना चाह रहे थे कि मुझे गणित आती है कि नहीं। तो चाचा ने सवाल दिया कि एक बटे तीन और एक बटे दो के बीच तीन परिमेय संख्याओं को ज्ञात कीजिए। चाचा ने कि तू करके दिखा। मैंने कहा देखो चाचा इसको अपन कैसे करते हैं कि एक बटे तीन और एक बटे दो है, तो सबसे पहले जो इनके हर रहते हैं, क्या रहते हैं तीन और दो, तो तीन और दो, तीन और दो का लासा, क्या लेंगे बेटा? लासा। जब तुम लासा लोगे तो इसका आएगा बेटा, लासा आएगा कितना बेटा? छः। लासा कितना आएगा? छः, जिसे एलसीएम कहते हैं, जो कितना आएगा बेटा? छः। तो मुझे क्या करना है, एक बटे तीन में कितने से गुणा करूं कि छः बन जाए तीन में, तो ऊपर दो से गुणा नीचे दो से गुणा, तो कितना हो जाएगा? दो कम दो, दो तिया छः। मैं इधर लिख दूंगा अंश व हर में दो, दो से ऊपर नीचे गुणा करने पर। ऐसे एक बटे दो, तो एक बटे दो में ऊपर भी तीन से गुणा और नीचे भी तीन से गुणा, तो तीन कम तीन और तीन दूनी छः, तो ये आ गया दो बटे छः और कितना आ गया? तीन बटे छः। कितना आ गया बेटा? दो बटे छः और तीन बटे छः। अब इनके हर कैसे हो गए बेटा? समान। इनके बीच में कोई संख्या दिख रही आप कहोगे नहीं दिख रही, तो मैं आपसे कहूँगा उसने संख्या कितनी पूछी थी, आप कहोगे भैया तीन। कितनी पूछी थी? तीन। तो जब भी मैंने कहा था कि जब तीन परिमेय संख्या बीच में पूछता है और हर कैसे हो, समान हो, तो उस संख्या के अंश व हर में चार से ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं। एक और अगले वाले अंक से क्या कर देते, ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं। तो दो बटे छः में ऊपर से भी, ऊपर भी चार का गुणा और नीचे भी चार गुणा, तो चार दूनी आठ और चार छः चौबीस। अब तीन बटे छः में ऊपर भी चार से गुणा नीचे भी चार से गुणा, तो चार तिया बारह, चार छः चौबीस, आठ बटे चौबीस और बारह बटे चौबीस। अब लिखोगे तुम आठ बटे चौबीस, फिर क्या लिखोगे बेटा? नौ बटे चौबीस, फिर लिखोगे दस बटे चौबीस और फिर लिखोगे बेटा ग्यारह बटे चौबीस और फिर लिखोगे बेटा बारह बटे चौबीस। तो इसके बीच में एक दो तीन परिमेय संख्या आ गई हैं। किस किस के बीच में बेटा? एक बटे तीन और एक बटे दो। वो कैसे? दो आठ एकम आठ, आठ तिया चौबीस, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस। ठीक है बेटा, इसको तुम काटोगे तो ये भी कट जाएंगी। तो यही तुम्हारे क्या हो गए हैं, आंसर हो गए हैं। ऐसे इस सवाल को क्या कर सकते हो बेटा, हल भी कर सकते हो। ये दो संख्या कट रही हैं तो इनको काट भी सकते हो। कैसे? इसको तीन से काट लो भाई साहब, तीन तिरका नौ, तेरह आठ चौबीस, ये दो से कटेगी दो पंचे दस और बारह दूनी चौबीस, और ये कटेगी नहीं। तो ये तुम्हारे तीन क्या हो जाएंगे बेटा, क्या हो गई बेटा, ये परिमेय संख्या हो गई हैं जो कि एक बटे तीन और एक बटे दो के बीच में स्थित हैं। और दो संख्याओं के बीच में कैसे बेटा, अगर दो संख्याओं के बीच में पूछ रहा है तो उनके बीच में अनंत परिमेय संख्या हो सकती हैं। क्या हो सकती है बेटा? अनंत परिमेय संख्या हो सकती हैं। तो चाचा ने कहा चल तूने ऐसा तो कर दिया, अब ऐसा है कि तू एक तरीके से और कर सकता है। मैंने कहा चाचा तुम तो बच्चे की क्या लोगे, जान लोगे, बच्चे की क्या लोगे, जान। अब आप इतनी, मैंने कहा आप इतनी जिद कर रहे हो तो मैं तुम आपको एक तरीके से और करके दिखा देता हूँ। चाचा ने कहा अगर तू एक तरीके से और करके दिखाएगा तो मज़ा आ जाएगा। चाचा ने कहा अगर तू एक तरीके से और करता है तो मज़ा आ जाएगा। तो मैंने कहा ठीक है चाचा, मैं आपको क्या दिलाता हूँ, मज़ा दिलाता हूँ। देखो सबसे पहले बीच की संख्या, सबसे पहले क्या निकाल दे, बीच की संख्या। तो बीच की संख्या का सूत्र होता है बेटा x plus के वाई बटे दो। तो मुझे पता है कि x का मान मान लूँगा एक बटे तीन, ठीक है, और y बराबर मान लूँगा एक बटे दो।
तो तुम्हें कुछ नहीं करना है, इसमें मान रखना है। तो x का मान कितना है बेटा? एक बटे तीन, वाई का मान कितना है बेटा? एक बटे दो, नीचे कितने थे बेटा? दो थे। तो इन दोनों का तुम एलसीएम लोगे, क्या लोगे बेटा? एलसीएम। तो एलसीएम आया कितना बेटा? छः। तो कितना? दो एकम दो और तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, और नीचे कितने थे बेटा? दो थे। इसके नीचे कुछ नहीं, तो ऐसा ऐसा इनका क्या हो जाएगा बेटा? गुणा। तो गुणा होगा तो ये हो जाएंगे जुड़कर पाँच हो जाएंगे और छः दूनी कितने हो जाएंगे बेटा? बारह। कितने हो गए? पाँच बटे बारह। ये पाँच बटे बारह एक क्या आ गई बेटा? संख्या तुम्हें प्राप्त हो गई है, एक संख्या प्राप्त हो गई है। अब तुम्हें क्या करना है, इस पाँच बटे बारह को साथ में लेना है और इन दोनों संख्या में से इसको ले लो चाहे इसको ले लो, इसको तो लेना है। मैंने इन दोनों को लिया तब मैंने ये बीच की संख्या प्राप्त की। क्या की बेटा? मैंने बीच की संख्या प्राप्त की। अब मैं क्या करूँगा, चाहे इसको ले लूँ चाहे मैं इसको ले लूँ, दोनों संख्याओं में से, और एक संख्या मुझे क्या लेनी पड़ेगी बेटा? ये वाली लेनी पड़ेगी। और सूत्र बीच की संख्या का यही सूत्र लगाना है मुझको, क्या लगाना है? बीच की संख्या का सूत्र क्या लगाना है? बीच की संख्या, बीच की संख्या का सूत्र क्या लगाना है मुझको? एक्स प्लस के वाई बटे दो। तो एक्स का मान एक में लूँगा एक बटे तीन, और एक मान क्या लूँगा? पाँच बटे बारह, और नीचे क्या है बेटा? दो ही है। तो जब इसको हल कर लेंगे तो एलसीएम आएगा बेटा बारह। तीन का भाग बारह में कितनी बार जाएगा बेटा? चार बार। कितनी बार? चार बार। बारह का कितनी बार? और नीचे कितने बेटा? दो। तो क्या होगा? इनका इनका गुणा, इनका इनका गुणा, तो चार और पाँच जुड़ जाएंगे नौ बटे और बारह दूनी चौबीस। एक संख्या आ गई पाँच बटे बारह, एक संख्या कौन सी आ गई? नौ बटे चौबीस। क्या आ गई बेटा? नौ बटे चौबीस। अब तीसरी संख्या प्राप्त करनी है तो वो सूत्र को ही लगाएंगे, बीच की, बीच की संख्या एक्स प्लस के वाई बटे दो। अब तुम्हें क्या करना है, चाहे तो ये संख्या ले लो चाहे ये ले लो, इसी को लेकर इससे और कर लेते हैं तो वो, वो भी हो जाएगा एक बटे दो प्लस के पाँच बटे बारह, और नीचे बेटा कितने? दो। तो एलसीएम लोगे बेटा दो और बारह का, तुम कहोगे क्या आएगा? बारह आएगा। तो दो का बारह भाग कितनी बार जाएगा? छः बार। और बारह का भाग कितनी बार जाएगा? एक बार। और नीचे कितने बेटा? दो। अब ऊपर ऊपर गुणा, नीचे नीचे गुणा, तो हम छः और पाँच को क्या लिखेंगे बेटा? ग्यारह और बारह दूनी चौबीस। तो हमने तीन परिमेय संख्या बीच में निकाल ली है। पहली कौन सी है? पाँच बटे बारह, दूसरी क्या है बेटा? नौ बटे चौबीस, और तीसरी क्या है? ग्यारह बटे चौबीस। को हम काट लेंगे, तीन तरह का नौ, तेरह आठ चौबीस, क्या हो जाएगा? पाँच बटे बारह और तीन बटे आठ और ग्यारह बटे चौबीस। तो ये तुमने तीन क्या निकाल दी, मैंने परिमेय संख्या निकाल दी। तो चाचा ने कहा वाह मज़ा आ गया। चाचा ने क्या कहा कि मज़ा आ गया यार, तुमने क्या निकाल दिया, दूसरे तरीके से भी क्या निकाल दिया, आंसर निकाल दिया। चाचा का दिल खुश हो गया। चाचा क्या हो गया? दिल खुश हो गया। तो तुम्हारा भी आशा करता हूँ दिल खुश हो गया होगा। आपके सामने रहा प्रश्न नंबर सोलह, जो कह रहा बिल्कुल डोट्यू सवाल है, जो अपन ने भी किया ना, बिल्कुल सेम टू सेम सवाल, बस कुछ नहीं करना है। वही देखो एक बटे पाँच और एक बटे चार के बीच तीन परिमेय संख्याओं को ज्ञात कीजिए। मैंने आपको दो तरीके बताए हैं, आपको जौन सा तरीका अच्छा लगता है उस तरीके से आप सवाल को हल कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं बेटा? हल कर सकते हैं। इसमें जब अनंत परिमेय संख्या होती है इनके बीच में तो आपका भी आंसर अलग आ सकता है, आपके टीचर का भी अलग आ सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका सवाल क्या होगा, गलत होगा। ठीक है, तो अपन इसको हल करते हैं एक बटे पाँच और एक बटे चार के बीच तीन परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो अपन पहले तरीका से हल करेंगे कि एक बटे पाँच और क्या सवाल, एक बटे चार। तो इधर लिखेंगे पाँच और चार का लासा। तो पाँच और चार का लासा लोगे तो कितना आएगा बेटा, बीस। जिसको लासा लेने नहीं आता तो मैं ऐसे लासा लेता हूँ, पाँच दो से काटूंगा दो दूनी चार, फिर दो से काटूंगा दो एकम दो, और पाँच से काटूंगा पाँच एकम पाँच, इन्हें गुणा कराता हूँ। क्या कराता हूँ बेटा, इनका गुणा करा तो पाँच दस, दस दूनी बीस। तो ऐसे क्या ले लेते बेटा, पर लासा ले लेते हैं। ठीक है, अब क्या करना है अपन को, अपन को पता चलेगा एक बटे पाँच को मुझे बीस बनाना, तो मैं लिखूँ एक बटे पाँच में चार से अंश व अंश व हर में गुणा करने पर, तो एक बटे पाँच ऊपर भी चार से गुणा और नीचे भी चार से गुणा, तो चार एकम चार, चार पंच बीस। और अब एक बटे अब एक बटे एक बटे उसमें क्या करना, इस प्रकार, इस प्रकार लिख देंगे इधर, जैसे इसमें भी लिखेंगे जैसे एक बटे चार में बीस होना है पाँच से, तो पाँच से अंश व हर में गुणा करने पर, तो एक बटे चार में क्या करेंगे, पाँच से ऊपर पाँच से नीचे, तो पाँच का पाँच पंचों को बीस, तो पाँच बीस और चार बटे बीस, तो संख्याएं प्राप्त होंगी चार बटे बीस और पाँच बटे बीस। इन दोनों के हर क्या है बेटा, बराबर हैं। क्या है बेटा, जब मैंने कहा सबसे पहले अपन क्या करते हैं, हरों को बराबर कर लेते हैं। अपन ने अब हर को बरा, बराबर कर लिया, अपन को अब क्या करना है कि अपन को भाग दें। अब हर बराबर कर लिया, अपन ने पूछा वो तीन पूछ रहा था, जब तीन पूछा था तो मैंने कहा जब हर बराबर हो जाते तो एक अधिक से गुणा करें चार से, तो किससे गुणा करेंगे, चार से। इसमें भी तो चार बटे बीस में भी चार से गुणा करेंगे, तो कितना हो, चार चौको सोलह और बीस चौको अस्सी, और पाँच बटे बीस में भी कितने से गुणा करेंगे अपन, चार चार से, तो चार पंच बीस और बीस चौको अस्सी। तो तुम्हें सोलह बटे अस्सी हो गई एक संख्या, एक सत्रह बटे अस्सी होगी संख्या, और एक अठारह बटे अस्सी होगी संख्या, और एक उन्नीस बटे अस्सी होगी संख्या, और एक बीस बटे अस्सी हो गई संख्या। अगर तुम इसको काटना है तो सोलह कम सोलह पंचे, जे कटेगा नहीं, सत्तर बटे अस्सी रहेगा, और जे कट जाएगा तो दो नाम अठारह और चालीस, तो जे कितना होगा, नौ बटे चालीस हो जाएगा, जे उन्नीस बटे अस्सी रहेगा, बीस से कम बीस, बीस चौको अस्सी, तो जे एक बटे एक बटे चार हो जाएगा। तो देखो एक बटे चार बेटा और एक बटे पाँच के बीच में तीन संख्या प्राप्त की है, एक सत्रह बटे अस्सी है, एक नौ बटे चालीस है और एक उन्नीस बटे अस्सी है। इस तरीके से आप अपन सवाल को हल कर सकते हैं। अगर आपको दूसरा तरीका मैंने बताया था आप उससे भी इसको हल कर सकते हैं। ठीक है, सामने रहा प्रश्न नंबर सत्रह। सत्रह क्या कह रहा है कि तीन सही एक बटे आठ को दशमलव रूप में प्रसार करें। कितना सरल सवाल, कुछ नहीं करना है। जो तीन सही एक बटे आठ लगा, इसको बोलते हैं अपन विषम भिन्न, सॉरी मिश्र भिन्न या संयुक्त भिन्न। इसको अपन बदलते हैं विषम भिन्न। विषम भिन्न बदलने के इसका पाना इसमें पढ़ते हैं आठ तिया, इन दोनों का गुणा आठ तिया चौबीस, और जो ऊपर रहता है उसको अपन जोड़ देते हैं, तो आठ तिया चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, ये क्या होगा बेटा पच्चीस बटे आठ। अब मुझे आठ का भाग क्या में देना बेटा, पच्चीस में देना है, तो आठ का आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, घटेगा तो एक बचा, दशमलव लगाएंगे जीरो बढ़ाएंगे, आठ एक आठ, घटे तो दो बचे और जीरो बढ़ाएंगे, आठ दूनी सोलह, घटे तो बेटा चार दशमलव लगा तो जीरो बढ़ाएंगे, आठ पंचे चालीस, तो जीरो जीरो आ गया, तो आंसर कितना आ गया तीन दशमलव एक दो पाँच। अब एक बंदे के ख्याल आया, चाचा कहने लगे यार ये तो शांत दशमलव है, क्या है, शांत दशमलव है यार, ये तो हमें समझ में आ रहा। अभी मैंने पिछली कक्षा में तूने मुझे बताया था कि जिसमें कि हर में अगर दो के गुणज हों या पाँच के गुणज हों या दोनों हों तो उसका आंसर शांत दशमलव आता है। मैंने कहा चाचा आप बिल्कुल सही समझे, आप क्या समझे, बिल्कुल सही समझे। तो चाचा ने कहा बेटा तो एक और तरीके से हम इसको हल कर सकते हैं। मैंने कहा हाँ चाचा बिल्कुल कर सकते हैं। वो कौन सा तरीका है? वो यही तरीका है कि पच्चीस बटे इसको हम दो गुणा दो गुणा दो बार लिख सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इतने ही पाँच से ऊपर नीचे गुणा करना है। तो ऊपर कितने पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच और नीचे भी कितने पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। तो ये पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस पंचे कितना होता है इकतीस पच्चीस। या तो इन इनका गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा बेटा इकतीस पच्चीस, और इनका गुणा करोगे पाँच दूनी दस, इनका गुणा करोगे पाँच दूनी दस, इन दोनों गुणा करोगे पाँच दूनी दस, तो जोड़ लोगे इकतीस पच्चीस और तीन जीरो, और तीन अंक बाद क्या लगा देंगे बेटा हम दशमलव लगा देंगे। तो जी अपना आ गया तीन दशमलव एक दो पाँच। चाचा ने क्या मज़ा आ गया, तू मुझे अब समझ रहा हूँ मैं, जी मेरा क्या आ गया आंसर आ गया। मैंने तीन पाँच से ही क्यों गुणा किया, चाचा ने कहा कि मैंने इसीलिए किया क्योंकि इसमें गुणा में कितने थे, तीन थे, इसीलिए मैं तीन पाँच से गुणा कर। प्रश्न नंबर अठारह जो कह रहा है जीरो दशमलव दो चार पाँच पर क्या है बार है, कोई एक साधारण भिन्न के रूप में व्यक्त कीजिए। साधारण भिन्न के रूप में व्यक्त करना, देखो चुटकियों में, कैसे चुटकियों में जीरो दशमलव दो चार पाँच तीन अंक पर बार है। तो मैंने कहा था जितने अंक पर बार हो, जितने अंक पर क्या हो बार, उतने नौ क्या लिख देते बेटा, हर में लिख देते हैं। आपने कहा ये तो हमको पता ही है, तो अब जो कट रहा है आप कहोगे सर जी कट तो नहीं रहा, तो जी तुम्हारा क्या है आंसर है, क्या तुम्हारा आंसर, ठीक। अब आपके सामने रहा प्रश्न नंबर उन्नीस। उन्नीस क्या कह रहा, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या एक अपरिमेय संख्या है। तुम कहोगे सर जी ये तो हमें आता है, तुम कहोगे सर आपने तो बताया था लेकिन वो अंडा रूट में होती है, लेकिन इधर तो तीन संख्या अंडा रूट में। तो मैंने ये कहा था अगर कोई संख्या अंडा रूट में है, अगर वो अंडा रूट से बाहर आ, आ जाती है तो वो परिमेय हो जाती है, अगर नहीं आ पाती तो उसे अपरिमेय कहते हैं। हमें पता है ये वर्गमूल कितने का बेटा पाँच का, और जे कितने का वर्ग है सात का, तो जे तो बाहर आ गया अंडा रूट से। जे कितने का बेटा, जे कितने का, जे किसी का वर्ग नहीं, देखो जे छः का वर्ग होती है, तो परिमेय संख्या कौन सी होगी अपने रूट के पाँच। जे किसी भी संख्या का क्या नहीं है वर्ग नहीं है, इसीलिए क्या आंसर होगा रूट पाँच। और ये पिछला सवाल जो था मैंने भी अठारह बताया है, उस पर मैंने कितने पर बाल लगवाया बेटा जीरो दशमलव दो चार पाँच, तो मैंने तीन अंकों पर क्या लगवाया था बेटा बाल लगवा के हल किया। लेकिन प्रश्न में क्या थोड़ी मिस्टेक हुई, उस प्रश्न में क्या है दो चार पाँच, सिर्फ दो अंकों पर ही क्या है बार है, क्या है दो अंकों पर बार है, जिससे तुम्हारा आंसर क्या होगा दिक्कत कर रहा होगा, तो परेशान मत हो, मैं ही बता देता हूँ। तो कुछ नहीं करना है तुमको, दो सौ पैंतालीस लिखें। जिस अंक पर बार नहीं होता वो अंक उसमें से क्या कर देते बेटा, घटा देते हैं। जितने अंक पर बार होता उतने नौ लिख देते हैं, जिस अंक पर बार नहीं होता ये उतने क्या लिखते हैं, जीरो लिखते हैं। एक अंक पर बार नहीं है तो एक जीरो, अगर दो अंक पर बार है तो दो नौ लिख दिए। अब घटाएंगे तो दो सौ तैंतालीस बटे कितने मिलेंगे, नौ सौ नब्बे। अब आपको सर जी तीन से कट रहा, तेरह आठ चौबीस, तीन एकम तीन, तीन से जे कट रहा, तीन तरह का नौ, तीन तरह का नौ, तो तीन तरह का नौ, तीन तरह का नौ। अब और कट रहा है तीन से, तीन से इसको काटेंगे तीन दूनी छः और तीन सात इक्कीस, फिर इसको काटेंगे एक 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 जीरो आ गया। तो जी तुम्हारा आंसर आ गया होगा सत्ताईस बटे एक सौ दस। अब आ गया समझ में। उधर मैं तीनों पर बार लगाया तो वो भी आंसर सही है, वो आंसर गलत नहीं है, वो आंसर भी सही है। और अगर दो पर बार है तो ये आंसर सही है, ठीक है। और इसका तो अपरिमेय संख्या कौन सी है, पाँच है। प्रश्न नंबर रहा बीस, जो कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कह रहा पाई और बाईस बटे सात दोनों परिमेय है, ठीक है, ये तो है ही नहीं, ये ऑप्शन गलत हो गया। कह रहा पाई और बाईस बटे सात दोनों परिमेय, ये भी गलत हो गया। आ कह रहा पाई अपरिमेय, बिल्कुल सत्य बात है, पाई क्या होती है, अपरिमेय होती है, और बाईस बटे सात क्या है, परिमेय। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा अपना, सी क्या है, सही आंसर है ऑप्शन। आपके सामने प्रश्न नंबर इक्कीस, जो कह रहा निम्न में से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है। आपके सामने चार विकल्प हैं, उनमें से एक कथन क्या नहीं, सत्य नहीं, उसको अपन को क्या करना है, टिक करना है। तो पहला प्रश्न, पहला ऑप्शन पढ़ता हूँ, जो कह रहा है एक अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अनासमनी, अशांत और अनावृत्ति होता है। बिल्कुल सत्य बात है। एक मैं परिमेय संख्या लेता हूँ बाईस बटे सात, एक परिमेय संख्या अगर हम सात का भाग बाईस में देंगे तो ये क्या होगा, अनंत बार चलता जाएगा चलता जाएगा और कभी रुकेगा ही नहीं। तो बिल्कुल सत्य बात है, प्रसार अनासमनी, अशांत और अनावृत्ति भी हो सकता है, ठीक है। फिर दूसरा ऑप्शन ये सत्य है। दूसरा ऑप्शन क्या, दो परिमेय संख्याओं का योग एक परिमेय या एक अपरिमेय संख्या होना चाहिए, होना चाहिए, हो भी सकता है। क्या root three, root three plus के दो, तो अगर इनका अपन जोड़ते हैं एक परिमेय, ये दो अपरिमेय अपरिमेय संख्या क्या है, अपरिमेय अपरिमेय संख्या है, तो अपन जब दो अपरिमेय संख्या को जोड़े तो टू रूट कितना होगा बेटा, टू रूट क्या हो रहा है, थ्री हो रहा है, रूट थ्री रूट थ्री जोड़ा तो कितना हो रहा है, टू रूट थ्री हो रहा है। तो वो कह रहा है कि या तो एक परिमेय हो सकती है, एक अपरिमेय संख्या, तो एक अपरिमेय संख्या भी हो सकती है, होना चाहिए, ऐसा वो बोल रहा है। तो ये भी ऑप्शन कैसा होगा बेटा, सत्य हो गया। अब तीसरा ऑप्शन अपन से कह रहा है कि एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का योग हमेशा अपरिमेय संख्या होता है। बिल्कुल सत्य बात है, दो प्लस यानी परिमेय और रूट थ्री क्या है अपरिमेय, अगर मैं इनको जोड़ो इनका योग क्या होता है हमेशा क्या रहेगा, बिल्कुल सत्य बात है, क्या रहेगा, हमेशा अपरिमेय रहेगा। तो तीसरा ऑप्शन भी सही है। तो इस हिसाब से इसका आंसर कौन सा होगा, डी सही होगा कि सभी सत्य है। जब सत्य नहीं मिल रहा तो सभी सत्य ही होंगे, ठीक है। आपके सामने प्रश्न नंबर बाईस, जो कह रहा है कि निम्नलिखित में, निम्नलिखित में परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। कह रहा है जी चार विकल्प हैं, इनमें से बताओ परिमेय संख्या कौन सी है। तो उन्हें पता है पाई तो क्या होती है अपरिमेय, तो ये भी गलत हो गया।
अंडर रूट टू में लिखा है बाहर नहीं होता, जे भी गलत हो गया। अब बचा जीरो, तो जीरो क्या मान सकते हैं हम, जीरो बटे एक लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गया बेटा, एक परिमेय संख्या हो गया। जो पी बटे क्यू के रूप में लिखा जाता है उसे हम परिमेय संख्या कहते हैं। तो अपना ऑप्शन सही कौन सा हो गया बेटा, बी। क्या हो गया, बी। अगर इसमें ये भी गलत होता, अगर ये भी ऑप्शन क्या नहीं होता, सही नहीं होता, तो इसका आंसर क्या लिखते अपन, डी। अगर, अगर इधर क्या लिख देते अपन, रूट थ्री लिख देते, क्या लिख देते बेटा, रूट थ्री, तो इसका आंसर फिर कौन सा होता, डी। कौन सा आंसर करते बेटा, डी। फिर कौन सा आंसर करते, डी। लेकिन इधर रूट थ्री नहीं दिया, इधर क्या दिया बेटा, जीरो, तो इसलिए आंसर कौन सा सही होगा अपना, बी। कौन सा होगा? आपके सामने प्रश्न नंबर तेईस जो कह रहा है कि रूट थ्री और रूट ग्यारह के बीच एक परिमेय संख्या ज्ञात करो। हमने कहा हम गिन ज्ञात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। रूट थ्री, फिर रूट चार, फिर रूट पाँच, फिर रूट छः, रूट सात, रूट आठ, रूट नौ, रूट दस और रूट ग्यारह। क्या बेटा, रूट ग्यारह। तो मुझे पता है जे अपरिमेय है, जे अपरिमेय है, जे अपरिमेय, जे अपरिमेय, जे अपरिमेय, जे अपरिमेय, ये सॉरी, ये तो क्या है, अंडर रूट के नौ क्या है, परिमेय, क्यों ये तीन का वर्ग होती है और जे कितने का वर्ग होती है, दो का वर्ग होती है। तो इनके बीच में कितनी है, दो हैं। अब तुम दो में से कोई भी ले सकते हो, ये भी आंसर सही है और ये भी आंसर सही है। दो में से अगर कोई भी टिक कर दोगे तो वो भी आंसर सही होगा, और अगर तुम दोनों टिक कर दोगे तो वो भी आंसर सही होगा, क्योंकि अंडर रूट तीन और अंडर रूट ग्यारह के बीच में दो परिमेय संख्याएं, एक अंडर रूट चार और एक अंडर रूट नौ। एक क्या अंडर रूट चार है बेटा और एक अंडर रूट क्या है, नौ है। क्या बेटा, एक अंडर रूट चार है और एक अंडर रूट नौ है। तो ये तो परिमेय संख्या क्या है, इनके बीच में दी है। क्या दी है, इनके बीच में दी है। क्या दी बेटा, इसके बीच में दी है। और अगर वैसे ही पूछ रहा होगा, अगर ऐसा आंसर नहीं आया, अगर ऐसा आंसर पहले हाल इस उत्तर माला दे नहीं रहा है, इसमें दे रहा है कितना बेटा आंसर है दो दशमलव पाँच दो चार, दो दशमलव पाँच दो चार, आंसर कितना दे रहा है, दो दशमलव पाँच दो चार। तो इसके पीछे परिमेय संख्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, परिमेय संख्या पूछ रहा है। तो अपन कैसे निकालेंगे इसको, इसको लिखेंगे रूट थ्री, बीच की संख्या का सूत्र क्या होता है, बीच की संख्या एक्स प्लस के वाई बटे टू। तो मैं क्या लिखूंगा, रूट थ्री और प्लस के रूट ग्यारह बटे दो। तो रूट थ्री का मान और रूट ग्यारह का मान, रूट थ्री का मान और रूट ग्यारह का मान रखूंगा और उसमें क्या कर दूंगा, दो का भाग दे दूंगा, तो मेरा आंसर आ जाएगा। क्या करे जाएगा, मेरा आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, मेरा आंसर आ जाएगा। अब आप कहोगे सर जी अब हम कैसे करेंगे, हमको समझ, तो देखो मैं बताता हूँ कैसे निकालते हैं, सिंपल विधि। तीन को लिखेंगे, दशमलव लगाएंगे, zero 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 zero, भाग विधि से हल करते हैं, एक एक आम एक, हटाएंगे दो बचेंगे, एक और एक को जोड़ेंगे बेटा दो हो जाएंगे, दो दशमलव का दो जोड़ा उतरता है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, उनतीस उनतीस करेंगे, उनतीस, उनतीस नंबर दो सौ बासठ होता है, सत्ताईस सत्ताईस एक सत्ताईस सत्ताईस एक सौ नवासी। तो हम इसको भी घटाएंगे, एक बचेगा, इधर घटाएंगे एक बचेगा और इधर जीरो बचेगा। सात और सात को जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे, चौदह, और दो और एक कितने हो जाएंगे बेटा, तीन हो जाएंगे। उतार लेंगे डबल जीरो का, क्या लेंगे, डबल जीरो का लेंगे। फिर, फिर क्या करेंगे, हम देखेंगे कौन संख्या लेंगे, तो भाग नहीं आता है तो एक अंक तो दुखाते हैं, एक अंक और दुखा लेंगे। तीन त्रिका नौ, भाग कितनी बार चला जाएगा, तीन बार, तो तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, तीन त्रिका नौ और एक दस। इसको घटाएंगे तो बेटा एक बचेगा, उधर नौ बचेंगे तो सात बचेगा, बस इधर जीरो और जीरो, क्या हो जाएगा बेटा, जीरो और जीरो। इधर तीनों तीनों को जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे, छः चार तीन, उतार लेंगे डबल जीरो का, भाग नहीं जा रहा है तो एक अंक हम दुकाई लेते हैं और दो अंक और दगा लेंगे, तीन दूनी छः, तो दो बार चला जाएगा, दो बार इसका भाग देंगे तो दो दूनी चार, दो छः बारह, दो चौक आठ और एक नौ, दो तीन छः और एक सात। कहने का मतलब इस इतना लमसम में चला गया इसका भाग। तो हम इसका मान कितना लिख देंगे, एक दशमलव सात तीन दो। इधर निकालेंगे अंडर रूट ग्यारह का मान कितने का, अंडर रूट ग्यारह का, तो दशमलव zero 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 zero, तो तीन त्रिका नौ, घटेंगे तो कितने बचेंगे बेटा, दो, तीन और तीन जोड़ेंगे कितने हो जाएंगे, छः, डबल जीरो उतारेंगे, दशमलव लगाएंगे, ठीक है। अब दशमलव लगाएंगे तो क्या करेंगे अपन, अब मुझे एक अंक भाग दुकान है तो मैं क्या करूँगा, एक छः तीन अठारह, तीन बार भाग जाएगा, कितनी बार जाएगा, तीन बार, कितनी बार बेटा, तीन बार, तीन त्रिका नौ, छः तीन अठारह, घटाएंगे तो कितने बचेंगे, एक और एक, या तीन और तीन जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे बेटा, छः छः। अब फिर डबल जीरो उतारेंगे। अब मुझे भाग तो नहीं आता तो मैं एक अंक दुका लूँ, एक और दुका लूँ, तो छः दूनी बार जाना तो एक ही बार जाएगा, कितनी बार जाएगा बेटा, एक ही बार, तो एक बार देंगे तो आए छः सौ इकसठ, घटाएंगे तो बेटा नौ बचेंगे, क्या बचेंगे, नौ, और दस में नौ, नौ में छः जाएंगे तो बेटा तीन बचेंगे, और इधर दस में छः जाएंगे तो चार, कितने बेटे, चार सौ उनतीस, इतना हो गया, ठीक है। अब एक और एक को जोड़ लेंगे तो कितने हो जाएंगे, दो छः छः, उतार लेंगे डबल जीरो को, भाग नहीं आता है तो एक अंक दुका लिए तो दो अंक और दुका लेंगे, तो छः सात बयालीस हो रहा तो लमसम में सात बार चला जाएगा भाग, तो कितना हो गया, इसका मान कितना है, तीन दशमलव तीन एक सात बटे कितने, दो। अब इनको जोड़ लेंगे, सात और दो नौ, तीन और एक चार, सात और तीन दस, तीन चार और एक पाँच बटे दो। अब दो कैसे हम भाग देंगे, तो भाग देंगे दो दूनी चार दशमलव दो पंच दस, दो दूनी चार, दो चौको आठ, तो ये आंसर आ, आ गया आपका दो दशमलव पाँच दो चार, जो बिल्कुल सेम टू सेम मिल रहा है। तो इस तरीके से आपके सवाल को हल करना है। अगर आप ऐसे करोगे तो ऐसे परिमेय संख्या, लेकिन बीच की पूछ रहा था, कैसे पूछा था बेटा, बीच के। बीच के करने के लिए हम बीच की संख्या का सूत्र लगाएं, एक्स प्लस के वाई बटे टू, तो लिखेंगे रूट थ्री प्लस के रूट ग्यारह बटे टू। और रूट थ्री का मान अपन निकालते हैं भाग विधि से, जो मैं इधर लगा के निकाल के बताया, और फिर निकाला रूट ग्यारह का भाग विधि से, जो इसके मान थे वो हम मानों को क्या लिख ले, इधर लिख लेते हैं तीन अंक तक। फिर इनको जोड़ते हैं, जो संख्या आई उसमें दो का हम भाग देते हैं, तो अपना आंसर आया दो दशमलव पाँच दो सात, जे परम सत्य आंसर। अब आपके सामने है प्रश्न नंबर चौबीस, जो कह रहा संख्या अंडर रूट पाँच का दशमलव प्रसार कीजिए। तो इसका मुझे पता है वर्गमूल निकालना है, और वर्गमूल में क्या है, अंडर रूट के जो भी मान रहते हैं जिसके वर्ग होते हैं उसे अपन डांट कर लेते हैं, लेकिन जिसका अपन वर्ग नहीं है, इसका मान लो इसका कोई वर्ग नहीं तो इसे अपन भाग विधि से हल करते हैं। कैसे बेटा, भाग विधि से हल कर सकते हैं। ऐसे हम पाँच को लिखते हैं और तीन अंक तक तीन जीरो बढ़ा लेते हैं, यानी छः जीरो बढ़ा लेते हैं। क्या करते हैं बेटा, जिसको जो सवाल पिछली कक्षा में समझ में नहीं आया वो इस कक्षा में समझने का इसको क्या करेगा बेटा, प्रसार प्रयास करेगा। क्या करेगा, प्रयास करेगा। सबसे पहले हम दशमलव के पीछे से क्या करते हैं, जोड़े बनाते हैं, और दशमलव के बाद हमेशा कितने भी जोड़े बना सकते हो, दशमलव के बाद हमेशा क्या होना चाहिए बेटा, जोड़ा होना चाहिए। तो इधर हम भाग देते दो का, तो दो का इधर जैसे भाग देते दो दूनी चार, चार घटाएंगे तो बेटा कितना बचेगा, एक। अब जो संख्या भाग उसी को हम जोड़ते हैं, दो और दो बेटा कितने हो गए, चार। कितने हो गए बेटा, चार। दशमलव के लिए दशमलव लगाएं और दो जीरो उतारें। मुझे पता है इसका भाग दो बार जाएगा, दो इधर लिखूंगा और दो इधर, तो दो दो का इधर गुणा करा, दो दूनी चार और दो चौको आठ, घटाऊंगा तो बेटा कितने बचेंगे, छः एक। इधर जोड़ूंगा दो को कितने, चार, चार होगा, दशमलव दो जीरो उतारूंगा। क्या उतारूंगा बेटा, दो जीरो क्या करूँगा, उतारूंगा। मुझे पता है भाग कितनी बार जाएगा बेटा, तीन बार, तीन इधर लिखूंगा, तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, तीन चौको बारह और एक पंद्रह, घटाऊंगा तो एक बचेगा। इधर कितने बचेंगे बेटा, सात बचेंगे। कितने बचेंगे बेटा, सात। कितने बचेंगे बेटा, सात। और तीनों तीन जोड़ूंगा छः जीरो, ए सॉरी छः चार चार। अब उतारने के लिए देखो दो जीरो दो फिर दो जीरो उतार लेंगे। अब मुझे पता है भाग कितनी बार जाएगा बेटा, एक बार जाएगा, कितना होगा, चार चार छः एक, घटा देंगे कितने बचेंगे, नौ बचेंगे, इधर सात होगा तीन बचेंगे, <clears throat> पाँच छः बचेंगे, इधर पाँच नौ, कितने बचेंगे बेटा, छब्बीस छब्बीस इतने बचेंगे। एक को एक को जोड़ेंगे बेटा दो हो जाएंगे, ये छः हो जाएंगे, चार हो जाएंगे, ये ये भी चार हो जाएंगे। और अगर और आगे करना है तो इसीलिए और आगे करते चले जाते हैं ना अपना जी कितना हो जाएगा बेटा, आंसर हो जाएगा। दशमलव के हम तीन अंक तक क्या निकालते हैं, आंसर निकालते हैं, तो जी अपना क्या हो जाएगा, आंसर हो सकता है, जी अपना आंसर हो सकता है, और ना आप उसको और आगे भी कर सकते हो। ठीक है, आशा करता हूँ आपको समझ में आया। पच्चीस और छब्बीस दोनों प्रश्न मैंने साथ में लिख दिए हैं। जो पच्चीस प्रश्न क्या कहता है कि दो वास्तविक संख्याओं के बीच कितनी परिमेय और अपरिमेय संख्या हो सकती हैं। मैंने अभी आपको बताया था कि दो संख्याओं के बीच में क्या होती हैं, अनंत परिमेय संख्या हो सकती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, अनंत। क्या हो जाएगा बेटा, अनंत। ठीक है, अब आता है प्रश्न नंबर छब्बीस, जो कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो मैं पढ़ूंगा। पहला मैंने पढ़ा प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या, बिल्कुल सत्य बात है कि जो प्रत्येक पूर्णांक संख्या होती है वो एक क्या होती है, परिमेय संख्या होती है। कैसे कि माइनस चार लिखा, अब चार के नीचे मैंने एक लिखा दिया, क्या बन गया, परिमेय संख्या बन गई। प्लस के आठ लिखा है, एक लिख दिया नीचे, क्या बन गई बेटा, परिमेय संख्या बन गई। क्योंकि हर किसी संख्या के हर में एक होता है, ठीक है, इसलिए। फिर दूसरा ऑप्शन क्या है, एक वास्तविक संख्या या तो परिमेय होती है या अपरिमेय। मैंने आपको कल ही बताया था कि परिमेय और अपरिमेय कौन कौन सी बेटा, परिमेय प्लस अपरिमेय, अगर इन दोनों को मिला देते हैं तो बन जाती है वास्तविक संख्या। क्या बन जाती है, वास्तविक संख्या। तो जब ये दोनों मिलकर ही वास्तविक संख्या बनती है तो वास्तविक संख्या या तो परिमेय होगी या तो अपरिमेय होगी। तो ये भी सत्य है और ये भी सत्य है, तो इसके दोनों विकल्प क्या है बेटा, सत्य है। माँ जी कहते हैं कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। क्या नहीं करेंगे बेटा, तब तक छोड़ेंगे नहीं। जिंदगी में कुछ भी आसान नहीं है, जिंदगी में कुछ भी आसान नहीं है, और कोशिश करो तो कुछ भी क्या नहीं बेटा, मुश्किल नहीं है। क्या नहीं, कुछ भी मुश्किल नहीं है।
तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगर आपको सवाल समझ में आते तभी आप वीडियो को लाइक करें, तभी आप वीडियो को शेयर करें, तभी चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, अन्यथा मत करें। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि अगर आप सीखोगे तभी तो मुझे लगेगा कि हाँ जो मेरे साथ बच्चे जुड़ रहे हैं उनको समझ में आ रहा है। अब मान लो आपने उस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, आप उससे पढ़ नहीं रहे हैं या वीडियो नहीं देख रहे हैं, तो उसका कुछ मतलब नहीं है बेटा। मेरे भाई या छोटे भाई हो गए या मेरे बड़े भाई हो गए, तो कहने का मेरा ये उद्देश्य, अगर आपको वीडियो समझ में आती है तो चैनल को लाइक भी करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।